Krishnamurti जब कहते हैं सजगता, तो वह किस सजगता की बात कर रहे हैं? क्या है चुनाव रहित सजगता, choiceless awareness? कैसे समझें हम इसको? तो इस सजगता को ही सरल शब्दों में हम समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर ये सजगता है क्या, क्योंकि सजगता के बिना आप स्वयं को नहीं जान सकते और स्वयं को जानने का अर्थ है इस समस्त संसार के साथ अपने संबंध को जानना। ये जो इतना बड़ा संसार है, इसके साथ आपका संबंध क्या है, उसे जानना ही स्वयं को जानना है। और बिना सजगता के आप संसार के साथ अपने संबंध को नहीं जान सकते। संबंध का तात्पर्य केवल व्यक्तियों या परंपराओं, धर्म से ही संबंध नहीं। संबंध का तात्पर्य है कि आपका व्यक्तियों से क्या संबंध है, इस प्रकृति से क्या संबंध है, इस प्रकृति की जो वस्तुएं हैं, पशु पक्षी, पहाड़, नदी, तालाब, पेड़ पौधे, जीव जंतु, इन सब के साथ आपका संबंध कैसा है, उन सब चीजों के साथ आपका संबंध कैसा है जिन पर आपका अधिकार है, आपको जो इच्छाएं उठती हैं उन इच्छाओं के साथ आपका क्या संबंध है, आपका अपने शरीर के साथ क्या संबंध है, आपका अपने विचारों के साथ कैसा संबंध है। इन सबको जानना ही स्वयं को जानना है और इन सबको जानने के लिए सजगता अति आवश्यक है। बिना सजग हुए आप इन सबको नहीं जान पाएंगे, अर्थात संसार के साथ अपने संबंध को आप नहीं जान पाएंगे। तो अपने संबंधों को समझने के लिए एक ऐसी सजगता की आवश्यकता होती है जो जीवन को उसकी समग्रता में देख पाए। भौतिक स्तर से लेकर मनोवैज्ञानिक स्तर तक हर चीज के प्रति जो संबंध है उसे देख पाने के लिए, उसे समझ पाने के लिए, समग्र रूप से देख पाने के लिए सजगता की जरूरत है। तो अब हमारी समस्या ये है कि हम सजग कैसे हों, सजग कैसे रहा जाए। तो सजग रहने का तरीका क्या है, किस तरह से सजग रहा जाए? इसके लिए ये बहुत ज़रूरी है, बहुत आवश्यक है कि आप संसार के साथ अपने संबंध की जो समस्त प्रक्रिया है उस प्रक्रिया के प्रति जागरूक हो जाएं, उसे समझने लग जाएं। उसे यदि आप पहचान लेते हैं कि किस प्रकार आप संबंधित होते हैं किसी भी चीज से, किसी भी वस्तु से, किसी व्यक्ति से, किसी विचार से या किसी काम से, किसी संगठन से, किसी धर्म से, किसी प्रकृति के किसी भी तत्व से, किस तरह आप संबंधित होते हैं, उस प्रक्रिया को यदि आप समझ लें तो वहीं से सजगता आती है। तो इसे कैसे समझे फिर?
तो इसे ऐसे समझिए कि चाहे कोई व्यक्ति हो, कोई पेड़ हो, कोई पशु हो, कोई पक्षी हो, या कोई भी चीज हो, कोई भी बात हो, क्या होता है जब आपके सामने आपका उससे सामना होता है? सबसे पहले एक प्रतिक्रिया उठती है। ध्यान देना, किसी भी चीज के प्रति जो प्रतिक्रिया उठती है उस प्रतिक्रिया को देख पाने से ही सजगता की शुरुआत हो जाती है। अब मैं कई बार ये बात कहता हूं, फिर से वही दोहराऊंगा, और आपको साथ साथ देखते जाना है कि किस तरह से मनोवैज्ञानिक तल पर बदलाव हो रहे हैं, घटनाएं घट रही हैं। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि जब आप आप कोई भी हो सकते हैं, आप पुरुष, आदमी, औरत, कोई भी हो सकते हैं, पुत्र पुत्री, माता पिता, कुछ भी हो सकते हैं। तो जब आप अपने पिता के सामने जाते हैं, क्या तब आपने अपने आप पर ध्यान दिया कि आपकी चाल ढाल, आपके विचार किस तरह से बदल जाते हैं, आपका बोलने का तरीका कैसे बदल जाता है, किस तरह आपके शब्द बदल जाते हैं? अब आप वही हैं, अब थोड़ी देर बाद आप जाएंगे अपनी माता के पास, क्या तब आपने ध्यान दिया कि थोड़ी देर पहले आप कुछ और थे पिता के सामने, अब माँ के सामने जाते ही आपके चाल ढाल बदल गई, आपके हाव भाव बदल गए, आपके विचार बदल गए, आपका बोलने का तरीका बदल गया, आपका पूरा व्यवहार बदल गया। इसी तरह जब आप अपने दोस्तों के सामने जाएंगे, क्या तब आपने अपने आप पर ध्यान दिया कि किस तरह आप बदल रहे हैं? आप दोस्तों के सामने जाएंगे, वहां आपका एक अलग तरीके का व्यवहार होगा। क्या आप देख पा रहे हैं? ये पिता के सामने कुछ और हो गए, माता के सामने कुछ और, अब दोस्तों के पास आए तो वहां आपके शब्द अलग हो गए, आपके व्यवहार अलग हो गया, आपका चाल ढाल, आपके हाव भाव अलग हो गए, आपके चेहरे के जो एक्सप्रेशंस हैं वो बदल गए। थोड़ी देर में आप किसी स्त्री के पास जाएंगे या पुरुष के पास जाएंगे, तब क्या होगा? तब आप फिर बदल जाएंगे। थोड़ी देर बाद आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जिसे आप जानते ही नहीं है, तो उसके साथ आपका व्यवहार फिर बदल जाएगा। क्या क्या चीज है जो यहां पर आपको दिखाई दे रही है? आप यदि वही हैं तो ये बदलाव क्यों हो रहा है? यही वह प्रतिक्रिया है जिसकी हम बात कर रहे हैं कि किसी भी चीज, किसी भी वस्तु, किसी भी व्यक्ति को देखकर हमारे अंदर से एक प्रतिक्रिया उठती है। क्या आप उसे देख पाते हैं? क्या यदि आप उसे देख पाते हैं, जब आप उसे देख पाते हैं तब यह सजगता है। आप माता के सामने गए, आप अपने आप को देख रहे हैं, पिता के सामने गए तब आप अपने अंदर इस बदलाव को देख पा रहे हैं। आप इस बदलाव में कोई बाधा नहीं डाल रहे हैं, आप इसको नियंत्रित करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, बस आप इसे देख रहे हैं।
यदि आप इसे देख पाते हैं तो जब आप इसे देख पा रहे हैं तब आप सजग हैं। आप इसे देख पा रहे हैं मनोवैज्ञानिक तल पर भी और आप इसे देख पा रहे हैं भौतिक तल पर भी, अपने व्यवहार में भी। ये बहुत सरल उदाहरण है जिसके माध्यम से आप समझ सकते हैं कि किस तरह मनोवैज्ञानिक तल से लेकर के भौतिक तल तक आप एक प्रतिक्रिया करते हैं और आप उस प्रतिक्रिया के प्रति बिल्कुल भी सजग नहीं रहते, आप उसे देख ही नहीं पा रहे हैं। आपको ऐसा लगता है कि यह सब आप कर रहे हैं, पर ये आप नहीं कर रहे हैं। ये आपकी जो संस्कारित है, आप जो संस्कारित हो, आपकी जो स्मृति है, जो आपका अतीत है, वो आपसे करवा रहा है। यह एक मशीनी प्रक्रिया चल रही है जहां आप इसके प्रति बिल्कुल भी सजग ही नहीं हैं, पर आपको यह लगता है कि ये सब आप कर रहे हैं, वास्तव में आप नहीं कर रहे हैं। बताइए, आपके सामने से एक गरीब फटे कपड़े में एक भिखारी निकलता है, उसे देखते ही तुरंत आपके भाव नहीं बदलते हैं क्या? वह प्रतिक्रिया कहां से आई? इसी तरह आपके सामने से कोई अमीर निकल जाता है, बड़ी महंगी गाड़ी में निकल जाता है, तब आपके भाव बदल जाते हैं। क्या तब आप अपने प्रति सजग रह पाते हैं इन बदलते हुए भावों के प्रति, बदलते हुए विचारों के प्रति? तो जब आप इनके प्रति सजग रह पाते हैं तब आप सजग हैं। जब आप इन्हें देख पाते हैं तब आप सजग हैं। और इन्हें देख पाने के लिए आपको पहले से तैयार नहीं बैठना है। ये तो तत्क्षण घटना घटती है। मान लो मैं पुरुष हूं और सामने से गुजर रहा हूं, सामने एक स्त्री आई। अब उस स्त्री को देखते ही, उसकी सुंदरता को देखते ही मेरे मन में विचार चलने लगे, उसके प्रति कुछ भाव उठने लगे, शारीरिक क्रियाएं होने लगी। तो वो क्रियाएं हो रही हैं, भाव उठ रहे हैं, विचार उठ रहे हैं, मैं उनकी निंदा नहीं कर रहा हूं। यह चुनाव रहित, जो कह रहे हैं ना krishnamurti, चुनाव रहित सजगता, चॉइसलेस। मैं मैंने स्त्री को देखा, उसके प्रति कुछ विचार उठे और कुछ क्रियाएं होने लगी, किंतु मैं उन विचारों को ना अच्छा कह रहा हूं ना बुरा कह रहा हूं, ना उनकी निंदा कर रहा हूं ना उनके की प्रशंसा कर रहा हूं, उन्हें किसी तरह से उचित या अनुचित नहीं ठहरा रहा हूं। मैं बस देख रहा हूं कि हाँ क्या चल रहा है, क्या हुआ उस क्षण में। तो क्या आप इस तरह से अपनी इन प्रतिक्रियाओं के प्रति सजग रह सकते हैं? क्या इनको आप देख पाते हैं? इनको देख पाने भर से यह होगा कि आप एक मशीनी प्रक्रिया से बाहर आ जाएंगे। देखो, आपको क्रोध आता है, आप क्रोध नहीं देख पाते हैं, आप क्रोध के साथ ही बह जाते हैं, तो विनाश होता है, द्वंद्व होता है, समस्याएं होती हैं, दुख होता है। किंतु जब आप क्रोध को देख पाते हैं, आप ये देख पाते हैं कि हाँ क्रोध आ रहा है, तब होता यह है कि आप क्रोध कर नहीं पाते हैं।
आपका क्रोध उसी समय शांत हो जाता है, शून्य हो जाता है। इसीलिए krishnamurti कहते हैं कि यदि आप सजग हैं तो आपको प्रयास नहीं करना पड़ेगा। पर हमारे अंदर ये बात घुसी हुई है कि बिना प्रयास किए कैसे समस्याएं हल हो सकती हैं, हो सकती हैं। तो आप जब भी ऐसा कुछ देखें, जब भी आप संबंधित हों किसी से भी, फिर देखिए जैसे आप व्यक्तियों से संबंधित हुए, इसी तरह आप किसी पशु के पास जाते हैं तो किस तरह से आप प्रतिक्रिया करते हैं, कैसे भाव आपके अंदर उठते हैं, उन सब को देख पाते हैं क्या आप? तो समस्त विश्व में जो कुछ भी है, जो भी व्यक्ति है, वस्तु है, जो भी काम है, इन सब के साथ आप संबंधित किस तरह से होते हैं, इन सब के साथ अपने संबंधों को देख पाना, पूरी समग्रता के साथ देख पाना ही सजगता है। और इस संबंध को देख पाना ही स्वयं को जानना है। यदि आप इनको देख पा रहे हैं तो आप सजग हैं और यही सजगता की शुरुआत है। नॉर्मली यदि आप देखें, एक साधारण व्यक्ति को यदि आप देखें तो वो किस तरह से किसी भी बात को देखता है। जैसे ही वो किसी चीज को देखता है तो तुरंत उस चीज के पक्ष या विपक्ष में खड़ा हो जाता है, तुरंत उस चीज की निंदा करने लगता है या उसकी प्रशंसा करने लगता है, किसी चीज को उचित या अनुचित ठहराने लगता है। यही हम करते हैं ना। साधारण इंसान को देखें तो वो ऐसा ही करता है, और krishnamurti को देखें तो वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि किसी चीज से आप तादाद में मत रखो। आप यदि किसी चीज को देख रहे हैं तो आप उसकी तुलना मत करो और ना ही उसकी निंदा करो, ना उसके पक्ष में खड़े हो जाओ, ना उसके विपक्ष में खड़े हो जाओ, ना उसे अच्छा कहो ना उसे बुरा कहो। तो जो भी भाव उठ रहे हैं, जो भी विचार उठ रहे हैं, जो भी क्रिया हो रही है, उसके प्रति इस तरह बिना निंदा किए, बिना उसके पक्ष या विपक्ष में खड़ा हुए आप यदि उसका निरीक्षण करते हैं, उसे देखते हैं, केवल तब ही आप सजग रहते हैं। और इस सजगता में आप ये जान पाते हैं कि ये सब क्यों हो रहा है। अभी हमने कहा कि मैं किसी स्त्री के सामने से गुजरता हूं। अब उस स्त्री के को देखकर मेरे मन में कुछ ख्याल उठते हैं, कोई विचार उठते हैं, तो मैं कहता हूं कि ये तो गंदे विचार हैं, छी छी। तुमसे किसने कहा कि ये विचार गंदे हैं? तुम क्यों इनको छी छी करके बुरा कह रहे हो? क्या तुमने खुद जाना कि ये विचार गंदे होते हैं, इनको गंदा कह, कहा जाता है? किसी भी चीज को यदि आप अच्छा या बुरा कह रहे हैं तो क्या ये तुमने स्वयं जाना कि ये चीज अच्छी है या बुरी है? फिर तुम क्यों कह रहे हो कि वो बुरी है?
क्योंकि तुम्हें बताया गया है, इसलिए तुम उसे देखते हो और तुरंत उसको कह देते हो कि ये गलत है। तो सजगता का तात्पर्य यही हुआ कि जो तुम जानते हो, जो तुम्हारा ज्ञान है, जो तुम्हारा अतीत है, जिस तरह से तुम संस्कारित हो, तुम उससे मुक्त हो जाओ, या कहो कि उससे निर्लिप्त होकर, उससे मुक्त होकर के तुम देखो, ज्ञात से मुक्त होकर तुम देखो तो तुम सजग हो। जैसे इसको ऐसे देखो, मैं हूं, मेरी एक बार कुछ लोगों से लड़ाई हो जाती है। अब पांच लोग मेरे साथ खड़े थे और पांच लोग मेरे खिलाफ खड़े थे। पांच साल पहले लड़ाई हुई थी, तो जो लोग मेरे खिलाफ थे उन्हीं में से एक व्यक्ति मुझे सामने दिखाई देता है। उस व्यक्ति को देखते ही मेरे अंदर से प्रतिक्रिया उठती है। जरूरी नहीं कि मैं उसको पत्थर मारने लग गया हूं या उस पर हाथ उठाने लग गया हूं, नहीं, मैं उससे बहुत दूर हूं, किंतु उसे देखते ही मेरे मन में कुछ प्रतिक्रियाएं होने लगी ना, मेरे विचार चलने लगे, क्रियाएं होने लगी हैं। तो आप यदि सजग हैं तो आप इन क्रियाओं को रोकेंगे नहीं, आप इनको अच्छा बुरा नहीं कहेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, वैसा क्यों हो रहा है। आपसे बस ये कहा जा रहा है, क्या आप जब ऐसा कुछ हो रहा है तब आप इसे देख सकते हैं? यदि आप इन्हें देख पा रहे हैं तब आप सजग हैं। तो अब आप बताइए कि जब ऐसे विचार आपको उठ रहे होंगे, आपने सामने अपने दुश्मन को देखा, उसके प्रति कुछ विचार आपको उठे और आप अपने विचारों को देख पा रहे हैं, क्या तब आप इन विचारों को, इन भावों को, इन प्रतिक्रियाओं को मूल्य दे पाएंगे? आप इन पर मुस्कुराएंगे। क्यों? क्योंकि ये अतीत से आ रही है। और सजगता क्या है? सजगता है एक तो इन्हें देख पाना, और सजगता यह है कि तुम सामने जिस व्यक्ति को, जिस शकल को, जिस सूरत को देख करके उत्तेजित हो रहे हो, क्रियाएं कर रहे हो, प्रतिक्रियाएं कर रहे हो, तुम्हें कैसे पता कि यह व्यक्ति अभी भी वैसा ही है? इसीलिए krishnamurti कह रहे हैं कि जो है उसको देखो। जरूरी तो नहीं ना कि जो व्यक्ति पांच साल पहले बुरा था वो आज भी बुरा ही हो, किंतु आपके मन में वो धारणा बैठी हुई है, आपके मन में वो सारी स्मृतियां बैठी हुई हैं जो आपसे कह रही हैं कि ये व्यक्ति ऐसा है तो इसके प्रति ऐसी प्रतिक्रियाएं उठनी चाहिए। और जब आप अपनी प्रतिक्रियाओं के प्रति सजग नहीं रहते तो आप क्या करते हैं? आप उसके साथ वैसा ही फिर व्यवहार करते हैं, उसी तरह आप संबंधित होते हैं। इसी तरह सामने से वो व्यक्ति आ जाए जो पांच साल पहले हुई लड़ाई में मेरे साथ खड़ा था, तो उसे देखकर एक अलग प्रतिक्रिया आपको उठेगी। क्या उस क्षण आप ये देख पाएंगे कि क्या प्रक्रिया चल रही है अंदर? यदि आप देख पाते हैं, इसे देख पाना ही सजगता है। और सीधे सीधे अगर कहा जाए तो सजगता का अर्थ है कि कल तुम्हारी किसी व्यक्ति से लड़ाई हो गई, किसी के साथ दो चार बातें हो गई, पर क्या आज आप उस व्यक्ति से ऐसे मिल सकते हैं जैसे कि पहली बार मिल रहे हो?
क्या ऐसा आपके लिए संभव है? इसका अर्थ ये नहीं है कि वह स्मृति मिट गई है, स्मृति है, बातें हैं, किंतु जब दूसरी बार उस व्यक्ति को आप देख रहे हैं, कल उससे लड़ाई हुई और आज जब दोबारा उसे देख रहे हैं, तो क्या आप उसे इस तरह देख सकते हैं जैसे कि आप उसे पहली बार ही देख रहे हैं? ये बहुत बड़ी बात है अगर ऐसा कर पाते हैं आप, क्योंकि अक्सर हम यदि किसी व्यक्ति से मिल रहे हैं ना, तो हम उससे अपनी अंतिम मुलाकात के आधार पर मिलते हैं। जैसे पिछली बार इस व्यक्ति से जब मिला था तो इसके साथ मेरी क्या बातें हुई थी, इसके साथ मेरा कैसा संबंध था, अगली बार आज जब मैं उससे मिल रहा हूं तो मैं उसी आधार पर मिलूंगा। अगर अंतिम मुलाकात में उससे मेरी लड़ाई झगड़ा हुआ था तो अभी जब मैं उससे मिलूंगा तो मेरे मस्तिष्क में वो विचार घूमते रहेंगे और उनके आधार पर ही मैं अभी इससे संबंधित होऊंगा। और अंतिम बार यदि इस व्यक्ति से मेरी जो बात हुई थी, जो मुलाकात हुई थी, वो अच्छी थी, सुंदर थी, दोनों खुश थे, कोई समस्या नहीं थी दोनों के बीच, तो अभी भी जब मैं उससे मिलूंगा तो उन सबको आधार बनाकर ही मिलूंगा। हम इस तरह से मिलते हैं। तो हमने क्या किया, हमने उसको एक अलग पक्ष में रख दिया कि हाँ ये व्यक्ति तो अच्छा ही है, ये प्रशंसनीय है। आपने सही गलत में बांट दिया उसे, वो भी अतीत के आधार पर। तो इस तरह से जब आप किसी भी व्यक्ति से, किसी भी वस्तु से संबंधित होते हैं तो उस संबंध को यदि आप, उस प्रक्रिया को यदि आप पूरी तरह देख पाते हैं तो आपका मन अपने आप शांत होने लगता है। वो एक ऐसी स्थिति में पहुंच जाता है जिसे आप कह सकते हैं निष्क्रिय हो जाता है। जो व्यक्ति जितना सजग है आप पाएंगे कि वो उतना शांत है। क्यों? क्योंकि उसका मन निष्क्रिय है, निष्क्रिय हो गया है। और निष्क्रिय होने का अर्थ यह नहीं है कि वह कर्म नहीं कर रहा है, किंतु निष्क्रिय होने का अर्थ है कि व्यर्थ की भागदौड़ अब नहीं हो रही है। जो किसी को देख करके जो प्रतिक्रियाएं उठ जाती थी, मन में विचार चलने लगते थे, वह विचार अब थम गए हैं। क्यों? क्योंकि अब वो चुनाव रहित है। अब वो वैसे नहीं मिल रहा जैसे पहले मिल रहा था। अब वो उस तरह संबंधित नहीं हो रहा है जिस तरह साधारणतया हम हो रहे होते हैं। अपनी कंडीशनिंग के आधार पर हम औरों से मिल रहे होते हैं। तो कंडीशनिंग के आधार पर यदि हम किसी से मिलेंगे तो विचार चलेंगे, भागदौड़ होगी, मन को परेशान होना पड़ेगा, मन अशांत रहेगा। तो आपको अपने संबंधों में ही सजग रहना है, उनमें ही देखना है कि किस तरह आपका मन काम कर रहा है, किस तरह से आपके विचार प्रतिक्रिया कर रहे हैं। किसी भी घटना को देखकर, किसी भी वस्तु, व्यक्ति, विचार को देखकर या किसी काम से आपका संबंध कैसा है, भले ही वो संबंध कैसा भी हो, कुछ भी हो रहा हो, चाहे कुछ भी हो रहा हो, विचार कैसे ही चल रहे हों, कोई भी घटना घट रही हो, हो सकता है आप प्रतिक्रिया भी कर रहे हो, मनोवैज्ञानिक और भौतिक स्तर पर भी, आपको उसे अच्छा या बुरा नहीं कहना है, उसकी निंदा नहीं करना है, उसे उचित अनुचित नहीं ठहराना है, पर आपको उसके प्रति सजग रहना है, उसे देखना भर है। क्योंकि समस्या क्या आती है जब हम सजग नहीं रहते हैं? समस्या यह आती है कि देखो, हर क्षण हर घटना जो है हमारे लिए नई है। जो भी समस्या अभी हमारे सामने है, जिस भी चुनौती का हम अभी सामना कर रहे हैं, वो नई है, वो हमारे लिए एकदम नहीं नई है। और हम उसका सामना किस आधार पर कर रहे हैं? अपने ही किसी पुराने ढांचे के माध्यम से। चुनौती तो नई है, पर हमारी सारी प्रतिक्रियाएं पुरानी हैं, अतीत के ज्ञान पर आधारित है। और समस्या कहाँ आती है? वही ना जहां हम किसी ना किसी से संबंधित होते हैं, चाहे किसी वस्तु से, किसी व्यक्ति से, किसी विचार से, किसी धर्म से, संगठन से, समाज से, लोगों से, धारणाओं से, इन्हीं से हम संबंधित होते हैं। और हमारे संबंध में जो चुनौतियां आती हैं वो नई होती हैं, पर हम उनका सामना कर रहे होते हैं पुराने ढर्रों के आधार पर। तो सामना करते समय वह जो विचार प्रक्रिया चलती है, जब हम उसके प्रति सजग नहीं रहते तब हम समस्या का सामना नहीं कर पाते, हम समस्या को समझ नहीं पाते, क्योंकि हम विचारों की उधेड़बुन में फंस कर रह जाते हैं। समस्या नई है और हम उसका समाधान खोज रहे हैं पुराने ढांचों में। ये ऐसी ही बात है कि आज कोई एक देश मिसाइलों से, तोपों से हमला करे और दूसरा देश तलवार भाला लेकर, तीर कमान लेकर के उसके सामने खड़ा हो जाए। किंतु जब आप इस पूरी विचार प्रक्रिया को अपने संबंधों में, ये जो विचार है, ये जो प्रतिक्रियाएं चल रही हैं, इनको जब देख पाते हैं, तब आपका मन शांत हो जाता है, निष्क्रिय हो जाता है। और वह जो शांत निष्क्रिय मन है वह अपने आप समस्या का समाधान खोज कर ले आता है, समस्या हल हो जाती है। आपने देखा होगा कई बार कि आप कुछ चीज भूल गए हैं, आप उसे सोच रहे हैं, आप उसे याद करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन याद नहीं आ रही है, और फिर आप थोड़ी देर में परेशान होकर के उस समस्या को कहते हैं चलो छोड़ो। और जब आप उस समस्या को छोड़ देते हैं तो कुछ समय बाद आपका मन जब शांत हो जाता है तो वह बात आपको याद आ जाती है। ये कैसे हुआ? ये ऐसे ही हुआ कि जब मन शांत रहता है, मन व्यर्थ की विचारों की उधेड़बुन से जब मुक्त हो जाता है, तो वह हर समस्या का समाधान अपने आप खोज लाता है। और ये तभी होगा जब आप अपने संबंधों में, अपनी प्रतिक्रियाओं के प्रति, अपने संबंधों के प्रति, पूरे विश्व के साथ, हर व्यक्ति, वस्तु, विचार के साथ, किसी पशु पक्षी के साथ आपके जो संबंध हैं उनके प्रति समग्रता में पूरी तरह से सजग रहते हैं। जब आप उन्हें पूरी तरह देख पाते हैं, उनके प्रति जब आप सजग रहते हैं, केवल तभी ऐसा हो पाता है। तो इसके माध्यम से इसे और समझने की कोशिश करें, इस पर विचार करें। जब हमने बातें की कि जब आप माता के सामने जाते हैं, पिता के सामने जाते हैं, भाई के सामने जाते हैं, दोस्त के सामने जाते हैं या किसी अनजान व्यक्ति के सामने जाते हैं, तो किस तरह आप बदल जाते हैं, किस तरह विचार बदल जाते हैं, किस तरह हाव भाव बदल जाते हैं, इन्हें देखने का, इन्हें देखें अपने संबंधों में जब ऐसा हो रहा हो। जब आपके सामने कोई स्त्री या कोई पुरुष आता है, कोई गरीब व्यक्ति आता है, कोई भिखारी आता है या कोई अमीर व्यक्ति आता है, तब क्या होता है? तब सजग रहें। किसी पशु के साथ आप किस तरह संबंधित होते हैं, किसी पेड़ के साथ आप कैसे संबंधित होते हैं, किसी अनजान व्यक्ति से आप कैसे संबंधित होते हैं। आपको कुछ करना नहीं है, बस जो हो रहा है उसको देखना है कि चल क्या रहा है। यदि आप ये देख पाते हैं तो जब आप देख पा रहे हैं, आप सजग नहीं हैं। आप जब अपनी असजगता को भी देख पाते हैं तब आप सजग होते हैं। जब आप अपनी अशांति को देख पाते हैं तब आप शांत होते हैं। जब आप अपनी बेहोशी को देख पाते हैं तब आप होश में रहते हैं। तो आपको केवल देखना है, जो भी हो रहा है, घट रहा है, उसे कोई नाम नहीं देना है, केवल अवलोकन करना है उसका। यही सजगता है।